देखते देखते घूमे, घूम के पूछे कि शौचालय किधर है, तो बोले कि शौचालय नहीं है। तो तुरंत उन्होंने बोला कि शौचालय बनाओ और ये मैं बीस हजार रुपया शौचालय के देता हूँ। एक ग्राम प्रधान का लड़का था, उसे भी बीस हजार रुपया दिलाए, चालीस हजार रुपया उसी टाइम इकट्ठा करके और एक आदमी को स्कूल के क्या बोलते हैं सेक्रेटरी को दे दिए कि एक बाथरूम बनवाओ।
अच्छा एक बात बताइए, आप भी आर्मी में रहे हैं और सेवा ही किए हैं देश को, manish kashyap भी सेवा कर रहे हैं, उनके दादाजी भी सेवा किए हैं, उनके पिताजी सेवा कर रहे हैं। ये सारे चीजें जो आपकी पूर्वज लोग ये आ रहे हैं सेवा करते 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 करते, कैसा आपको फील होता है कि हमारा पूरा परिवार ही उसमें है?
अच्छा लगता है, जैसे दादाजी थे, पिताजी थे, ये हम गए, अब तो ये भी भ्रष्टाचार के खिलाफ सेवा ही है, तो सेवा में कोई हाँ, ये सबसे बड़ी सेवा है।
ये तो सबसे बड़ी सेवा है। अच्छा चलिए, कुछ और मेरा सवाल है कि manish kashyap भी बहुत पैसा कमाते हैं, आप लोग भी अपनी जो भी नौकरी की पैसा कमा रहे हैं, पूरा परिवार आपका पैसा ही पैसा कमा रहा है, लेकिन अब तक सारे लोग एक में कभी विवाद नहीं हुआ कि हम लोग अलग अलग हो जाएंगे?
ना ना, विवाद नहीं हुआ, क्योंकि ना ना, कोई झगड़ा नहीं हुआ अभी तक, और झगड़ा होगा भी नहीं, किस लिए होगा, कोई कुछ लेकर तो जाना नहीं है, अपना आराम से रह।
भाई भाई में झगड़ा हो जाता है। अच्छा चलिए एक और बात पूछ लेते हैं, जितना पैसा आप लोग के है पास है, जितना आप लोग मदद लोगों को करते हैं, अगर चाहे तो ये एक बहुत बड़ा महल बनवा सकते हैं, बिल्डिंग बनवा सकते हैं, हो सकता है इस विधानसभा क्षेत्र से भी सबसे बड़ा आप लोग महल बनवा सकते हैं, जितना आप लोगों के पास पैसा होगा या कमाए होंगे। लेकिन अब तक क्यों नहीं इस टूटी फूटी जो बोला जाता है टीना के घर में रह रहे हैं?
नहीं नहीं, यही अच्छा लगता है, बाप दादा का कीर्ति है। अब ये जैसे हमारे दादाजी बनवाए थे तो हम भी बोलते हैं दादाजी बनवाए थे, और हम बनवा लेंगे तो ये कीर्ति मिट जाएगा, इसलिए इसको बरकरार रखिए जब तक।
आप लोग नहीं बनवाइएगा क्या कभी?
नहीं, नहीं बनवाएंगे, लेकिन अभी फिलहाल नहीं बनवाएंगे।
अभी इसी में आपको बहुत अच्छा महसूस होता है।
हाँ, इसमें बहुत अच्छा लगता है कि हमारे दादाजी का बनवाया हुआ घर है।
अच्छा, manish kashyap भी बोलते हैं कि मेरा घर नहीं है, लेकिन इससे अच्छा घर में रहते हैं रेंट पे लेके, लेकिन क्यों नहीं वो बनवा लेते हैं? इस पे कुछ कहिए तो, पैसा का तो बात ही नहीं है।
अब नहीं नहीं, वो भी बनवाएंगे, लेकिन अभी फिलहाल हम लोग को इकट्ठे ही अच्छा लगता है, क्योंकि फिर अलग अलग घर हो जाएगा।
अच्छा, अच्छा नहीं लगेगा ऐसा रहता तो। अच्छा, आपके द्वार पे आने के लिए खड़ंजा है स्पेशली, ये देख लीजिए इनके दरवाजे से आगे, जबकि रोड उस और मेन है, लेकिन एक खड़ंजा कौन बनवाया है?
ये ग्राम प्रधान के ग्राम पंचायत से ही बना हुआ है, सरकारी खड़ंजा है ये।
अच्छा, अपने मन से आपके डर भय से बनवा दिए हैं लोग आपके?
ना ना, ये एक प्रधानमंत्री योजना चली थी तो हर गली गली में बना हुआ है।
अच्छा, उसमें से भी आप लोगों को कुछ फायदा मिल गया?
हाँ, आया ग्राम सेवक बोला कि यहाँ भी बना देते हैं, हमने बोला ठीक है बना दीजिए, क्या फर्क पड़ता है।
अच्छा चलिए, आगे सेवा आप लोग करेंगे कि नहीं? अभी रिटायर हो गए, आर्मी से रिटायर हो गए हैं, तो गरीबों को आप कुछ मदद करेंगे कि नहीं?
नहीं सेवा
जैसे आपका एक भतीजा जो मेहनत कर रहे हैं।
नहीं, हर आदमी मदद करता है। हमारे पिताजी भी बहुत मदद करते थे, बल्कि वो तो अपने पेंशन के अस्सी परसेंट दान कर देते थे, अस्सी परसेंट।
अस्सी परसेंट
हाँ, हमारे पिताजी दान करते हाँ, दान करते आए हैं।
यानी शुरू से ही आप लोग दान करते हैं।
आगे देखिए कब तक।
अच्छा चलिए, एक और जाते जाते आगे से चुनाव manish kashyap लड़ेंगे या नहीं?
ये पब्लिक के ऊपर है, पब्लिक का डिमांड है तो पब्लिक चाहेगी तो लड़ेंगे, पब्लिक नहीं चाहेगी तो नहीं लड़ेंगे।
अच्छा, बाकी जो जनता manish kashyap के बारे में कुछ लोग गलत भी बोलते हैं, कुछ लोग सही भी बोलते हैं, कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि घर नहीं बनवा रहे हैं, कहीं अलग बनवा कर रख लिए हैं, किसी को पता नहीं। इन सब चीजों में कितना सच्चाई और क्या कहना चाहेंगे?
मैंने अलग बनवा लेते हैं तो इसमें हम भी रहते हैं, वहीं पे आपसे मिलते हैं। हम नहीं ना ना, ऐसी कोई बात नहीं है।
हो सकता है चुपके से बनवा लिए होंगे,
चुपके से उसको उसका भी पैसा बचता नहीं है ना, इधर उधर दान पुण्य में उसका भी चला जाता है।
यानी शुरू से आप लोग दान पुण्य कर रहे हैं। बाकी मेरा प्रयास manish kashyap के घर से कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और उन लोगों तक जरूर पहुंचाइएगा जो इनको बारे में थोड़ा सा खुद इधर उधर करते हैं और ये सच्चाई जान रहे हैं। अगर आपको शक है तो अभी आके यहाँ पे जानकारी ले सकते हैं। जय हिंद।